हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए अप्रैल 2022 की Love Tarot Reading. तो सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं अप्रैल 2022 की Love Tarot Reading. तो चलिए Scorpios, आप लोगों के लिए देखें कि अप्रैल 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Scorpios, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं सिक्स ऑफ वॉन्ड्स। और देखिए सिक्स ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड मूवमेंट की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है, आगे बढ़ने की बात करता है, बहुत ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस की बात करता है, अपने लिए, रिलेशनशिप के लिए, partner के लिए किसी लेवल पे स्टैंड्स लेने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी कुछ टाइम से या फिर अप्रैल स्टार्टिंग में रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर कर सकता है। कुछ के लिए हो सकता है कि लिटरली आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर आप ट्रैवल कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस अगेन खुद पे, इस रिलेशनशिप पे आता हुआ दिख रहा है और कहीं you know इसी कॉन्फिडेंस के साथ, इसी एश्योरिटी के साथ आप आगे बढ़ रहे हैं इस रिलेशनशिप में या फिर आगे आप बढ़ना चाह रहे हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए फर्स्ट पेटल का कार्ड कहता है कि कोई चीज़ फेड होनी शुरू हो रही है और ये भी सबके लिए डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए पुरानी मेमोरीज हो सकती हैं, पुरानी कोई बात हो सकती है या फिर करंट partner से रिलेटेड कोई चीज़ हो सकती है जो फेड हो रही है, किसी लेवल पे डिक्रीज या डिमिनिश हो रही है। और देखिए यहाँ पे लस्ट का कार्ड बहुत ही clearly physical intimacy, physical connect, physical attraction की बात करता है, जो मन ही मन आप अपने partner के लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि इसी डायरेक्शन में आप कोई इनिशिएटिव, आप कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं या फिर इसी से ही रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले आप फेस कर रहे हैं और कहीं बहुत ही करेजियसली आप इन चीज़ों को कहीं मिड अप्रैल में डील नहीं करते हुए दिख रहे हैं। या मैं कह सकती हूँ कि इन्हीं चीज़ों से किसी लेवल पे आप घबराते हुए या फिर किसी लेवल पे आप डरते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए जो कॉन्फिडेंस हमने अप्रैल स्टार्टिंग में देखा था, वही कॉन्फिडेंस कहीं अप्रैल एंड में भी आप लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है। और अगेन देखिए इसी कॉन्फिडेंस के साथ आप नेक्स्ट स्टेप्स प्लान करना चाह रहे हैं। अगेन देखिए आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं, एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं या फिर ले रहे हैं। और देखिए ये कार्ड भी कहीं ट्रैवल की बात करता है, तो कहीं अप्रैल मंथ में अगेन मैं कहूँगी या तो आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं या फिर ट्रैवल से रिलेटेड कोई प्लानिंग चलती हुई दिख रही है। एंड देखिए डीपर लेवल के लिए टुगेदर फॉरएवर का कार्ड कहता है कि आप हमेशा के लिए अपने partner का साथ चाहते हैं, आप हमेशा के लिए एक कंपेनियनशिप उनके साथ चाहते हैं, मैरिज चाहते हैं, एंगेजमेंट चाहते हैं। और फिर से मैं कहूँगी उसी से ही रिलेटेड कहीं एंड ऑफ अप्रैल में आप एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, उसी के लिए आप you know आगे भी बढ़ना चाह रहे हैं या बढ़ रहे हैं। और अब देखते हैं Scorpio के आपके partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके partner के लिए देखिए अगर हम ब्रॉडली स्पीकिंग देखें तो यहाँ पे तीनों ही कप्स के कार्ड्स हैं और ये कार्ड्स कहते हैं कि आपके partner आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर या फिर इन जनरल भी किसी चीज़ को लेकर काफ़ी इमोशनल अप्रैल मंथ में हो रहे हैं। वो लॉजिकली चीज़ों को नहीं डील कर पा रहे हैं या फिर बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक वो नहीं हो पा रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। और देखिए यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। कुछ Scorpio के partner के लिए हो सकता है कि पीछे कुछ चीज़ें उनके हिसाब से नहीं हुई या अप्रैल मंथ में उनके हिसाब से चीज़ें नहीं चल रही हैं। कुछ गलती Scorpio आपसे हुई, कुछ या फिर आपके partner से हुई, जिसके ऊपर वो बहुत ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए बहुत एक you know mood swings भी उनके होते हुए दिख रहे हैं। अप्रैल स्टार्टिंग में किसी चीज़ को लेकर ओवर इमोशनल, ओवर सेंटिमेंटल भी वो होते हुए दिख रहे हैं और एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड भी कहीं अगेन मिड अप्रैल तक उनका रहता हुआ दिख रहा है। डीपर लेवल के लिए प्रोटेक्शन का कार्ड कहता है कि वो इस रिलेशनशिप को प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं। और कहीं मेडिटेशन का कार्ड कहता है इसीलिए या फिर अदरवाइज भी वो चीज़ों से विड्रॉ करके चीज़ों को और समझना चाह रहे हैं। कुछ सवाल उनके माइंड में हैं, उन्हीं के जवाब वो you know ढूंढते हुए दिख रहे हैं या फिर चाहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए एंड अप्रैल के लिए कमिटमेंट का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि वो भी आप ही की तरह एक कमिटमेंट, एक स्टेबिलिटी इस रिलेशनशिप में लाना चाह रहे हैं। वो भी एंगेजमेंट, मैरिज या फिर लॉन्ग टर्म आपके साथ you know इस रिलेशनशिप में चाहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए नाइट ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि अगेन डीपर लेवल पे वो कमिटमेंट चाह रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल पे एक ख्वाब ज़्यादा देख रहे हैं, एक इमेजिनेशन इसी चीज़ को लेकर उनके माइंड में ज़्यादा रह रही है। कहीं हो सकता है कि कॉन्क्रीट स्टेप्स इस डायरेक्शन में वो लेना चाह रहे हैं लेकिन नहीं ले रहे हैं।
और अब देखते हैं Scorpio के अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। देखिए अप्रैल स्टार्टिंग में कुछ इश्यूज, कुछ मसले, कुछ चैलेंजेस रह रहे हैं। देखिए यहाँ पे टॉक्सिक एंड स्ट्रेंथ का कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग सकता है कि बहुत एक दूसरे की आदत पड़ गई है, बहुत ज़्यादा you know एक दूसरे की प्रेजेंस आप चाह रहे हैं और इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी कुछ इश्यूज हैं, कुछ चैलेंजेस हैं जिसकी वजह से कहीं परेशान आप लोग होते हुए दिख रहे हैं। एक टॉक्सिक एनर्जी डीपर लेवल पे अगेन आप लोग महसूस कर रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए स्ट्रेंथ का कार्ड कहता है कि बहुत ही लविंगली, बहुत ही कंपैशनेटली हर चीज़ को डील करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं और बहुत सारे चांसेस हैं कि मन ही मन एक फ्रस्ट्रेशन, एक इरिटेशन बिल्ड हो रही है। लेकिन फिर से मैं कहूँगी कि बहुत ही सब्र, बहुत ही पेशेंस, बहुत ही लव के साथ आप इन्हीं एनर्जीज को डील करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। और देखिए मिड अप्रैल के लिए पैशन एंड सन रिवर्स के कार्ड्स कहते हैं कि काफ़ी एक हैप्पीनेस, एक जॉय, एक सेटिस्फेक्शन रहती हुई दिख रही है, लेकिन साथ ही साथ एक मिसिंग फीलिंग भी है क्योंकि यहाँ पे सन का कार्ड रिवर्स है। देखिए फिर से मैं कहूँगी कि you know एक एंजॉयमेंट है, लेकिन पूरी तरीके से आप लोग एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं चीज़ों को। डीपर लेवल के लिए बहुत एक एंथुजियाज्म, बहुत एक एक्साइटमेंट इस रिलेशनशिप में है, या फिर आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक एक दूसरे के लिए महसूस कर रहे हैं, लेकिन फिर से देखिए साथ ही साथ एक मिसिंग फीलिंग भी रहती हुई दिख रही है। और देखिए एंड अप्रैल के लिए victory and page of swords के कार्ड्स कहते हैं कि कोई चीज़ आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक चाह रहे थे उसी से ही रिलेटेड एक सक्सेस मिलता हुआ दिख रहा है, विक्ट्री मिलती हुई दिख रही है। अगेन वो चीज़ जो आप चाह रहे थे आपको मिलती हुई दिख रही है, लेकिन सरफेस लेवल के लिए पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि फिर भी एक इरिटेशन, एक फ्रस्ट्रेशन है और थोड़े से या फिर काफ़ी ब्लंट आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक हो रहे हैं और ज़्यादा चीज़ों को जानना चाह रहे हैं, एक क्यूरियोसिटी रह रही है। और देखिए कुछ Scorpios, मैं सबकी बात नहीं कर रही हूँ, कुछ Scorpios या फिर उनके partner हो सकते हैं कि बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे एक दूसरे को स्टॉक कर रहे हैं, कहीं किसी तरीके का डाउट, किसी तरीके का एक मैं कहूँगी कि हंड्रेड परसेंट फेथ एक दूसरे पे सरफेस लेवल पे आप नहीं महसूस कर रहे हैं। इसके बावजूद कि एक खुशी है, एंथुजियाज्म है, एक्साइटमेंट है और किसी लेवल पे एक सक्सेस भी आप लोगों को मिल रहा है। तो ये था Scorpios आप लोगों के लिए अप्रैल 2022 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।